दोस्तों दुन्या में सड़के इसलिए बननी सुरू हुई ताकि लोग अपने मंजिल तक बहुत तेजी और आसानी से पहुँच सकें लेकिन ज़रूरी नहीं कि सभी रास्ते आपको मंजिल तक ही ले कर जाएं पुछ रास्ते इतने सुन्दर होते हैं कि इंसान इसी में खो जाएं और पुछ रास्ते इतने खतरनाक कि मंजिल के बजाए मौत की उड़ ले जाएं ऐसे सांधार और खतरनाक रोड्स के बारे में जानेंगे आज की इस वीडियो में जिससे देखकर आपके रोंगते खड़े हो जाएंगे तो मने रहे इस वीडियो के अंततांग नमबर एक पर है सर्कुलर ब्रीज रोड दुस्तो तैलांग मौंटेन पर लोकेटेड ये ब्रीज दुन्या का पहला तीन मंजिले सर्कुलर ब्रीज है ये ब्रीज 2016 में बनकर तयार हुआ ये ब्रीज 1370 मीटर की उचाई पर बना है इस ब्रीज की कुल लंबाई 30 किलोमेटर है जबकि इस ब्रीज की उचाई 350 मीटर ब्रीज का एरियल व्यू किसी विसाल का अधानों के समान दिखता है इस ब्रिज को बनाने में करीब 7000 टर्न इस्टिल को प्योग किया गया है दुन्या का बड़े से बड़ा ड्राइवर अपने जीवन काल में एक बर इस रोड पर ड्राइव करने का सपना जरूर देखता है आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि इस रोड पर स्रिफ इस्किल ड्राइवर को ही गाड़े चलाने की अनुमती दी जाती है इसका एरियल व्यों देख कर लोगों की आखे खुली की खुली रह जाती है दूस्तो इस बहतरीन सडक के लिए लीक लाइक तो बनता है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दे दूसरे नमबर पर है एलिवेटेड लोगाई रोड दूस्तो लोगाई एलिवेटेड रोड चीन के हैनान प्रांत में बना है ये दुन्या का सबसे लंबा और सबसे कॉंपलेक्स रोड है इसकी लंबाई 26.5 किलोमेटर है ये एक्सप्रेस वेड 2015 में बनकर तयार हुआ इस एक्सप्रेस वेड की मैक्जिमम स्पेड 80 किलोमेटर प्रती और है इसे इंजिनियरों का करिस्मा भी कहा जाता है क्योंकि एक साथ कई रिंग रोड अलग अलग एलिवेशन पर बेहदी सांदर तरीके से बनाया गया है जो औसतन छे से आर्ट लेन वाली होती है ये रोड बेहदी खतरनाग भी हो सकता है यदि कोई भी एक लाइन तूट कर दूसरे के उपर गिर जाये तो दोस्तों जौर्जिया में तूसेटी मौणिटन में लोकेटेड इस आइकॉणिक रोड को जिन्या का सबसे खतरनाग रोड कहा जाता है इस रोड को अबानो मौणिटन पर बनाया गया है इस रोर में कई जाननेवा हेयर बैंट टरंस है जिसमें जरसी भी चूप यात्री को मौत के मूद तक ले जा सकती है ट्राइवर्स कले ये रोर भले ही इंग मूरा सपने जैसा हो लेकिन एरियल व्यू किसी को भी एक बहुत सुन्दर सपने जैसा लगता है इस रोर के रास्ते में अमोला नाम का एक सुन्दर गाओं भी पढ़ता है जिसे उचाई पर बसे दुन्या के सबसे सुन्दर गाओं में गिना जाता है इस गाओं की छते सपाट नहों कर कौन अकर में है जिस पर पच्चरों की ढलाई की गई है इस गाओं का मुख्य पालतु पसुप गोड़ा है चोथे मेंबर पर है अलदाक्ष रोड दोस्तो बारिश के मौसम में सडकों के उपर से पानी का बैना आम बात है लेकिन खत्रा तब पैदा हो जाता है जब इसे पार करना बहुत जरूरी हो दोस्तो ये इराग का अलदाक्ष रोड है जो फुरात नदी को पार करके फुरात नदी बारिश में सडक के उपर से पेहने लगती है जिसे पार करने के लिए अच्चे-चे काड ट्राइवर्स की जान हलक पे आ जाती है बारिश के मौसम में इसे पार करते हुए कई लोग की मौत भी हो जाती है इसलिए इसे दुन्ये के सबसे खतरनाक सडकों में गिना जाता हें दोस्तो आप कौन सा देश में रहते हैं और आपके देश का सबसे खतरणाग साड़क कौन सा है हामें कमेंट करके जरूर बताना पांचवा नमबर पर है बेर विक्श जयपता दोस्तो पिक्श जयपता खारी क्यूबा में इस्थित है ये रोड दुन्या के सबसे बड़े क्रैब माइग्रेशन के लिए जाना जाता है ये रोड क्यूबा की ऑथराइटी के लिए बहुत बड़ी समझे बन कर सामने आई क्यूंकि ये रोड लाखू रंगी रंगी केकड़ों से ढख जाता है जिसे आप इस वीडियो में भी देख सकते हैं यहाँ साल में एक बार क्रैब का मास माइग्रेशन होता है इस रोड पर गुजरने वालों के लिए एक दूदा ये होती है तो उनके पास चलने के लिए एक मात्र यही रोड है और अपने डेश्टीनेशन पर गुजरने के लिए उन्हें हजारों के उड़ों के उपर से उकर गुजरना पड़ता है इस रोड पर सिर्फ कार से चलना सेफ होता है चारों तोड़ गुजरना बेहादी खतरना एक एक्सपरियंस माना जाता है तो दुस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही आपको इन में से कौन सी सड़क सबसे ज़्यदा खतरनाख लगी हमें कमेंट करके जरूर बताना और ये वीडियो पसंद आही हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लेना वीडियो देखने के लिए धन्यवाद